हलो गाइस वेलकम टू द्रश्टी माइनिंग के यूट्यूब चैनल पर आपका श्वागत है गाइस आज के सेशन में ओवर मैंनिंग सरदार जी टी और एम्टी एक्जाम्स जैसी परिक्षाओं में बार बार पूछे जाने वाले मौस्ट इंपोर्टेंट फुल फॉर्म के बारे में जानेंगे आइस अगर आपने दो लेक्षर और नहीं देखे है तो जाएए और उन्हें देखिए मैंने मौस्ट इंपोर्टेंट के बार वार पूछे जाने वाले फुल फॉर्म के बारे में बताया है इस एक्जाम में इससे बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगा आइस मैं ये फॉल फॉर्म आप लोगों के ये बालेक्षन करके आया हूँ ये माइनिंग के एक्जाम से जैसे ओबर मैन, माइनिंग सरदार, जीट की, MPA, DGMS एक्जामिनेशन में पूछे गए है एक भी लक्षर को मिश्मत करना और इसे इसकी भी मत करना पूरा जरूर द आज के इसरे सेशन की शुरुआत करते हैं इस सेशन की शुरुआत करने शे पहले करका रिक देख लेते हैं कुछन है EFAS का फुल फॉर्म के है उसका अंसर है option number A, Personal Call Arrest system प्रिस्टे अगले question RAC का फुल फॉर्म क्या है इसका अंसर है option number A is to alarm and extinguished अगला question है इस CP का full form क्या है? option number A is to dry chemical powder अगला question है LPG का full form क्या है? इसका अंसर है option number D liquid petroleum gas अगला question में LNG का फुल फॉर्म क्या है। इसका आंसर है option number A, Equified Natural Yes अगला question में, FFE का फुल फॉर्म क्या है। इसका answer है option number B, Firefighting No. अगला question में, अगला question है, WSC का फुल फॉर्म क्या है। इसका answer है, option number A, World Safety Coins, FFE का फॉर्म क्या है। इसका answer है option number B, Fire Extinguished Treatment, इसका अगला question में, TNG का फॉर्म क्या है। इसका answer है option number A, Compressed Natural Yes अगला question है, HOP का फॉर्म क्या है। इसका answer है option number B, Safe Operating Procedure आज की session की शुरुआत कल के अभ्यास पॉर्म से करते हैं। इसका अभ्यास पॉर्म क्या है। इसका सही answer है option number D, Safe Work Permit इसका नए प्रशन से शुरुआत करते हैं आज की session की प्रशन का answer देने से पहले guys, मैं आपसे request करना चाहूंगा। Guys, वीडियो को अभी पहुच कीजिए और अपना answer टिक करो, फिर मेरे answer से मिलान कीजिए। और देखिए आप कितने question को टीक कर पाते हो। इससे आपको question की practice भी हो जाएगी और देखना आप exam में सही answer टिक करके आओगे। Exam देने से पहले एक बार revision जरूर करके जाना guys, क्यूंकि guys exam में question आपको इन ही मेरे question में से देखने को मिलेंगे। अगर guys exam में full form से कोई question आता है तो देखना इससे बाहर बिल्कुल भी नहीं जाएगा। आप इन्हें अच्छे से तयारी करके जाना। चलते हैं आज के नए question की ओर। इसका शहीं अंसर है ओप्शन नमबर A एक्वेज फिलिंग फॉर्मिंग फॉर्म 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 फॉर्म। इसका शहीं अंसर है ओप्शन नमबर A एक्वेज फिलिंग फॉर्मिंग फॉर्म। अगला question है त्य ये वी का फॉल्म फॉर्म क्या है क्या है ? हर्थ लिकेज सर्किट ब्रेकर आपशीन नमबर भी इजी लाइफ सरक्यट ब्रेकर ऑपशन नमबर डी इडेज सर्कुट ब्रेकर जmeंबर आंशर है ईञाव नमन शर्कुट ब्रेकर अगला कोशन है में MCB का फुल फॉर्म क्या है। इसका सही अंसर है ऑप्शन नमबर बी मिनिमाइज सर्कुट ब्रेकर। इसका सही जबाब है ऑप्शन नमबर V – Fire Safety Coordination अगला कोश्चन है, SQS means option number A, hydraulic sulfide, option number B, hydrogen sulfur, option number C, hydrogen sulfide, option number D, hydrogen sulfuric इसका सही जवाब है, option number C, hydrogen sulfide अगला कोश्चन है, SO2 means, option number A, sulfur dioxide, option number B, sulfur dioxide, option number C, sulfur oxide option number D, sulfur carbon dioxide, option number A, sulfur dioxide, option number B, sulfur dioxide अगला कोश्चन है, STL का full form रहा है, option number A, short term exposure limit, option number B, short time exposure limited, option number C, speed time exposure limited, option number D, short term exposure limit इसका सही जवाब है, option number A, short term exposure limit, option number C, long exposure limit, option number D, low exposure limit, इसका सही जवाब है, option number B, lower exposure limit, अगला कोश्चन है, EL का full form क्या है, option number A, permission explosive limit, option number B, permissible explosive limit, option number C, permissible explosion limit, option number D, permit explosive limit, इसका सही जवाब है, option number B, permissible explosive limit, अगला कोश्चन है, यू ई का full form क्या है इसका सही जवाब है इसका सही जवाब है इसका आज का घ्यास प्रेश नोट कर लेते हैं TMS का full form क्या है का option number A emergency mining system option number B emergency monitoring system option number C emergency management support option number D emergency management system इसका अंसर कमेंट सक्षिन में जरूर देजिएगा बिलते हैं नई कोश्चन हो किस साथ अगले सेसन में तके लिए इन्यवाद इसका आज कोश्चन हो